सो गाइज वेलकम टू प्ले कंसोल आज के सुड़ों में बात करेंगे नीट फॉर स्पीट के नेक्स जेन गेम के बारे में क्योंकि इसके रिगार्डिंग काफी लोग मुझसे कमेंट में पूछते हैं और बहुत लोग का यह सवाल होता है कि नीट फॉर स्पीट का निया गे देखें और अगर अपने चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बिल आइकन को प्रेस कर दें ताके आने वाली मेरे अपकमिंग सारी लेटेस्ट गेमिंग न्यूज और गेमिंग रिव्यू रिलेटेड वीडियो अब तक सबसे पहले पहुँचे नीच फोर श्पीड यह का यानि के छा काफी जादा पॉपलर गेम यह यह एक रेसिंग गेम है और यहाँ पे बहुत ज्याद वह निकल के आए थे सामने लैइक निच फोर श्पीड हाठ परस्यूट नीच फॉर स्पीड मोस्वांट तो यह सारी गेम जो है नीच फॉर स् लेकिन बैक इन फरवरी 2020 ये ने ओफिशिल इस चीस को कंफर्म किया कि वो लोग एक Need for Speed के Next Generation गेम पर काम कर रहे हैं जो के Next Gen कंसोल के लिए होने वाला है और उस वक्ट प्लेशन 5 और पॉसली 6 मार्किट में लांच भी नहीं हुए थे तो तब ही ये ने अल्रेडी कंफर्म कर काम कर रहे हैं के अटेरियन गेम के बारे में आपको अल्रेडी पता होगा काफी जादा पॉपलर गेम इस्टूडियो है ये रेसिंग गेम में काफी ज़्यादा पॉपलर है बन नौट सीरीज जो है वो इनहीं का बनाया हुआ है और इंक्लूडिंग इन्होंने multiple गेम बना accurate होते हैं तो इन्होंने क्या रिपोर्ट दिया है मैं आपको दिखा दूं तो according to Tom Henderson talking to Twitter यह insider Tom Henderson related word that the game will release sometime this September or October unfortunately Henderson doesn't narrow the release down beyond this what he does do is mention that the game's development was actually paused last summer in order for criterion games to shift to helping the development of battlefield 2042 तो यह कहा है Tom Henderson ने और उनकी according बताया गया है कि इस next generation need for speed पे काम स्टार्ट हो चुका था क्रेटेरियन गेम्स के साथ और इसका जो रिलीज विंडो बताया गया है वो बताया गया था इस सेटेंबर तक यह रिलीज हो जाएगा यानि कि 2022 सेटेंबर तक बट अनफॉर्शॉनटली यहां पर इस गेम की डिवलप्मेंट को पॉस कर दिया गया क्योंकि यहां पर सेटेंबर 2022 में लॉंच होने वाला था तो मुझे नहीं लगता कि अब ऐसा हो पाएगा क्योंकि डिवलप्मेंट पॉस हो चुकी थी इसकी आई थिंक यह 2023 के लिए शिफ्ट हो सकता है possibility है यहां पर अली 2023 यह जा सकता है बट हुनोज यहां पर डिवलप्मेंट में काफी ज्यादा लोग आगे बलते हैं और ज्यादा डिवलपर्स इस गेम पर काम करते हैं तो आई थिंक यह एंड ऑफ 2022 यानि कि ऑक्टूबर टू डिसेंबर के बीच डिफ ने रिविल भी किया था अपने नेक जनेशन सोकेस में तो हां यह गेम अंडर डिवलप्मेंट में है डिफिनेटली इस साल के इंटक लॉंच हो सकता है पॉसिबिलीटी है वरना अर्ली 2023 में तो डिफिनेटली हो जाएगा अब देखते हैं आगे क्या रिपोर्ट आती है इ आतनी जरूर दें और अगर आपको वीडिव अच्छ लगा है तो वीडियो को लइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बिल रैकन को देना ताक आने वाली मेरी अपकमिंग सारी लेटेस गेमिंग न्यूज और गेमिंग्ड डिवियू रिलेटेड वीडियो आप